स्वागत है आपका अपने चैनल INDIAN EDUCATION में। आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ नवोदय विद्यालय का CHAPTER 3। CHAPTER 3 है भिन्न वाला, fraction वाला, उसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके पिछले कई सालों से आए हैं उनको मैं सॉल्व करवाने वाला हूं और इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। QUESTION NUMBER 1, QUESTION NUMBER 1 में बोला गया है यहाँ पे एक डिब्बे में 500 अंडे हैं। टोटल कितने अंडे हैं? एक डिब्बे में 500 अंडे हैं। एक बॉक्स है उसमें 500 अंडे रखे हुए हैं, ठीक है। उसमें से 3/25 अंडे टूट जाते हैं। अब 3/25 अंडे कितने होते हैं उसको निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, 3/25 लिखना होगा। और कितने टोटल थे, 500 थे। अब मैं इसे कैंसिल आउट कर देता हूँ। 25 वन जा 25, 25 टू जा और 20। इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो कितना आ गया आपके पास, 60 आ गया। 60 अंडे टूट जाते हैं, 500 में से 60 अंडे टूट जाते हैं। तो बचे कितने यहाँ पे, 500 में से 60 को माइनस कर दीजिए तो आपके पास आ गए 440 अंडे। 440 अंडे बचे हुए हैं। उसके बाद बोला गया है शेष अंडों का 4/5 भाग बेच दिया जाता है। जो ये बचे हुए अंडे हैं इसका जो 4/5 भाग है, 4/5 जो भाग है वो बेच दिया गया। अब कितने अंडे बेचे गए हैं वो हम देख लेते हैं। कैंसिल आउट कर देते हैं। फाइव वन जा फाइव, फाइव एट जा फाइव एट जा फोर्टी। अब इनको इससे मल्टीप्लाई हमें कर देते हैं यहाँ पे, तो करते हैं फोर एट जा कितना होता है थर्टी टू, टू रह गया, थ्री कैरी, फोर एट जा थर्टी टू और थ्री थर्टी फाइव आ गए। इतने अंडे बेच देते हैं। अब कितने में से, 440 में से, 440 में से माइनस कर दीजिए इसको, तो कितना आ गया यहाँ पे, 8 आ गया और यहाँ पे रह गया 3, कैरी ले लो, 13 बन गया, 13 में से 5 गया, कितना आ गया 8, और यहाँ पर रह गया 3, तो 0। ये 88 बचे हुए लास्ट में। तो इसमें यही पूछा है शेष बचे अंडों की संख्या कितनी है, 88। तो इसका आंसर सेकंड हो गया। इस तरीके से आप सवाल को सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। QUESTION NUMBER 2, QUESTION NUMBER 2 में बोला गया है कि एक व्यक्ति है सैंतालीस वन बाई टू किलोमीटर ये पैदल चलता है, सॉरी ये दूरी तय करता है। अब ये सैंतालीस वन बाई टू किलोमीटर किससे दूरी तय करता है वो हम लगा लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है 29। अब यहाँ पे स्कूटर द्वारा तय करता है twenty nine one by three kilometre दूरी तय कर रहा है यहाँ पे, और ये साइकिल से तय करता है एट फाइव अपॉन में सिक्स किलोमीटर दूरी तय करता है और बाकी चलता है पैदल, ठीक है। अब ये पैदल जो कितनी दूरी तय करता है वो आपको निकालना है। अब कैसे निकालोगे, टोटल तो इतना चला था ये, टोटल तो इतना चला था। अब यहाँ पे ट्वेंटी नाइन और एट किलोमीटर तो ये स्कूटर और साइकिल तो हमें पता है, लेकिन पैदल कितना चला वो हमें फाइंड आउट नहीं है, वो आपको फाइंड आउट करना है। इन चारों ऑप्शन में से कोई एक किलोमीटर होगा, ठीक है। उसे कैसे फाइंड आउट करोगे, यहाँ पे आपको पता है यदि मैं इन तीनों दूरी को ऐड करता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे इसके बराबर होना चाहिए। टोटल दूरी तो इतनी तय करी थी ना इसने भाई, स्कूटर के द्वारा, साइकिल के द्वारा, पैदल, टोटल ऐड करोगे जब तो दूरी इतनी आएगी टोटल की, ठीक है। तो यही हमें करना है। आपको क्या करना है, इसको हमें प्लस करना है, इन तीनों दूरी को हमें प्लस करना है, इन तीनों दूरी को हमें प्लस करना है, प्लस करके इसमें से माइनस करना है। क्या करना है, इसमें से माइनस करना है, ठीक है। यही आपका तरीका है। तो माइनस करना है तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो ये सिंपल नंबर आपको दिए हुए हैं ना, इनको मैं एक साथ लिख लेता हूँ। फोर्टी सेवन माइनस में मैं ब्रैकेट में ले लिया ट्वेंटी नाइन प्लस में एट, ठीक है, ये ले लिया। अब यहाँ पे जो बचे हुए नंबर है आपके वन बाई टू, इनको मैं एक साथ ले लेता हूँ, माइनस में यहाँ पे वन बाई थ्री प्लस में फाइव बाई सिक्स, ठीक है, ये ले लिया मैंने। ये जो fraction वाले नंबर है ना, इनको एक साथ लिख लिया और मैंने सिंपल नंबर को एक तरफ लिख दिया। अब मैं इसमें इन दोनों को प्लस करूंगा यहाँ पे तो थर्टी सेवन आ गया, थर्टी सेवन माइनस में फोर्टी सेवन। अब इन दोनों को माइनस कर दीजिए, कितना आ गया आपके पास, यहाँ पे आ गया टेन, यहाँ पे आ गया टेन आ गया। इसका तो सॉल्यूशन हो गया। अब इसका सॉल्यूशन करना है, पहले इसको हम सॉल्व कर देते हैं। एलसीएम कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा हमारे पास। अब सिक्स को थ्री से डिवीजन करोगे तो टू आएगा, टू की मल्टीप्लाई करो ऊपर तो टू आ गया, यहाँ पे प्लस का साइन आ गया। सिक्स की सिक्स से डिवीजन करोगे वन, वन की मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव आ गया, और यहाँ पे माइनस में वन बाई टू चलता ही रहेगा, अभी अभी कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पे कितना आ गया, सेवन अपॉन में सिक्स, और यहाँ पे माइनस वन बाई टू आ गया। अब इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। एलसीएम ऐसा नंबर होता है कि वो नंबर दोनों नंबर से जितने भी नीचे नंबर होते हैं उन सभी से डिवाइड हो जाए, ऐसा नंबर लेना होता है। तो मैंने सिक्स लिया तो यहाँ पे टू से डिवीजन होगा तो थ्री आएगा, थ्री के मल्टीप्लाई कर दो ऊपर तो थ्री आ गया, माइनस में ऐसे यहाँ पे सिक्स की सिक्स से डिवीजन करोगे वन, वन के मल्टीप्लाई करोगे सेवन आ गया, तो यहाँ पे आ गया माइनस फोर बाई सिक्स आ गया। अब लेकिन माइनस में कभी किलोमीटर आता ही नहीं है, तो हम क्या काम करते हैं, यहाँ पे वन माइनस कर देते हैं इसमें से। अब वन अपॉन में वन, वन माइनस करोगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे वन माइनस करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास छः कम छः माइनस में चार, तो कितना आ जाएगा दो अपॉन में छः। कैंसिल आउट कर देते हैं, टू वन जा टू थ्री जा, वन बाई थ्री आ गया। यहाँ पे वन माइनस किया तो यहाँ पे भी आपको एक टेन में से वन माइनस करना हो, कितना आ गया नाइन, जो कि टच में लिखा हुआ था। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नाइन वन बाई थ्री, नाइन वन बाई थ्री आ गया, जो कि ये इसका आंसर है। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन बड़ा ही आसान है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। पानी भरा जाता है, एक पानी की टंकी दो तिहाई भरी गई है, भरी हुई है। दो तिहाई का मतलब होता है एक दो तीन पार्ट में से दो हिस्सा भर जाना। ये पार्ट, ये हिस्सा भरा हुआ है, यहाँ पे ये हिस्सा भरा हुआ है, तो खाली कितना हुआ है, एक हिस्सा खाली है यहाँ पे। तो इसमें बोला गया है यदि टंकी पूरी भरने के लिए 50 लीटर और पानी की आवश्यकता हो तो टंकी की क्षमता क्या होगी। अब इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो ये पार्ट भर नहीं भरा, यहाँ पे एक हिस्सा है, तो इसमें कितना पानी आएगा, इसमें आएगा 50 लीटर पानी आएगा, क्योंकि 50 लीटर की आवश्यकता है ना, जितना पानी इसमें आएगा उतने पानी की आवश्यकता होगी यहाँ पे। तो ये कितना हिस्सा बचा हुआ है, ये यहाँ पे टोटल तीन हिस्से, उसमें से एक हिस्सा बचा हुआ है, बचा हुआ है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस नंबर का ये fraction दिया हुआ है, इस नंबर की ये भिन्न दी गई है। तो ऐसा कभी भी क्वेश्चन आपके पास आता है कि उस नंबर का आपके पास भिन्न भी है और उसका नंबर भी है, तो टोटल चीज़ फाइंड आउट करने के लिए क्या करना होगा, नंबर को लिखना होगा और जो fraction है उसका उसको उल्टा कर दीजिए, पलट दीजिए। तो आपके पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, फिफ्टीन थ्री ज़ा वन फिफ्टी लीटर। तो उस पूरी कंप्लीट नंबर आपके पास आ जाएगा। तो इसमें पानी की ये कितने, इसमें कितने की आवश्यकता है, मतलब ये इस टंकी में कितना पानी आ सकता है, 150 लीटर पानी आ सकता है। इसमें कितना आ सकता है, 150 लीटर पानी आ सकता है, 150 लीटर पानी आ सकता है। तो इसका आंसर फर्स्ट हो गया। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर थ्री किया था ऐसे ही हमें क्वेश्चन नंबर फोर करना है। ये इसमें थोड़ा सा बदलाव है, उसको हम देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है एक पानी के टंकी, ये पानी की टंकी मान लेते हैं, जिसकी पूरी भरी होने पर धारिता 36 किलोलीटर है। इसका मतलब धारिता का मतलब है उसमें कितनी चीज आ सकती है, उसके अंदर कितनी चीज समा सकती है। तो इसके अंदर जो पानी आ सकता है वो 36 लीटर आ सकता है, ठीक है। आधी भरी हुई है, ये आधी भरी हुई है मतलब 18 लीटर हो गया पानी, 36 लीटर फुल भरी थी और ये आधी कर दी तो 18 लीटर हो गया, ठीक है। यदि उनमें से एक बटे तीन भाग पानी निकाल लिया गया है, इसमें से 18 लीटर में से जो आधी भरी हुई थी उसमें से भी एक बटे तीन एक बटे तीन जो पानी का भाग है वो निकाल लिया गया है। तो हमें कितना निकालना है यहाँ पे हम देख लेते हैं भाई, 18 लीटर का एक बटे तीन कितना पार्ट निकल गया, तो ये 6 लीटर निकाल दिया गया है। 6 लीटर पानी निकाल दिया गया है। तो यहाँ पे बचा कितना पानी, यहाँ पे 6 माइनस कर दीजिए, 12 लीटर पानी बचा हुआ है अभी।
पानी बारह लीटर बचा हुआ है। हम बारह लीटर यहाँ तक लगा लेते हैं हम, बारह लीटर यहाँ तक बचा हुआ है, छः लीटर कम हो गया तो यहाँ बारह लीटर आ गया। अब इसे यहाँ से यहाँ तक भरने में कितना पानी आएगा ये आपको फाइंड आउट करना है। तो आप क्या करोगे, टोटल जो है छत्तीस है यहाँ पे, उसमें से बारह माइनस कर दो, तो बारह माइनस करोगे तो कितना आएगा, छः में से दो गए चार और तीन में से एक गया आपका दो, चौबीस लीटर पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो चौबीस लीटर पानी की ज़रूरत यहाँ पे इसका फर्स्ट आंसर हो गया। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, question number five में बोला गया है कि एक ड्रम का एक बट्टे पाँच भाग, एक बट्टे पाँच भाग भरा हुआ है दूध से। एक बट्टे पाँच मतलब पाँच पार्ट बना दिया, उसमें से एक भाग भरा हुआ है। सपोज करो ये पार्ट भरा हुआ है आपका, ये फर्स्ट यहाँ तक, ठीक है। अब ये बचे कितने यहाँ पे, एक दो तीन चार, चार इससे बचे हुए हैं इसके टोटल पाँच, चार बट्टे पाँच पार्ट बचा हुआ है। अब यहाँ पे चार बट्टे पाँच भाग को भरने के लिए अट्ठाईस लीटर, अट्ठाईस लीटर दूध की जरूरत है, ठीक है, अट्ठाईस लीटर दूध की जरूरत है। तो इसकी धारिता मतलब इसको भरने के लिए, फुल भरने के लिए इसमें कैपेसिटी कितनी है, इसमें कितना दूध समा सकता है, उसका नंबर कितना है, ये आपको बताना है। अब मैंने आपको बताया था जिसका fraction हम आपके पास होता है, भिन्न आपके पास होती है, उसका नंबर भी आपके पास होता है। तो क्या करना होता है टोटल फाइंड आउट करने के लिए, आपको नंबर को लिखना होता है और जो उसका fraction होता है उसको पलटना होता है। पलट दीजिए, रेसिप्रोकल कर दीजिए, तो फाइव आ गया ऊपर, नीचे आ गया चार, कैंसिल आउट कर दो, फोर वन जा फोर सेवन जा, सेवन फाइव से थर्टी फाइव लीटर दूध आता है इसमें। कितना आता है, थर्टी फाइव लीटर दूध आता है। तो इसका थर्ड आंसर हुआ, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जैसे आपने फिफ्थ क्वेश्चन किया था ऐसा ही आपका सिक्स्थ क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है एक ड्रम पानी एक तिहाई भरा हुआ, एक तिहाई मतलब एक तिहाई इसमें भरा हुआ पानी है, मतलब उसका एक हिस्सा भरा हुआ है, बाकी बचे कितने यहाँ पे दो पार्ट बचे हुए हैं, तीन में से दो पार्ट बचे हुए हैं। और यहाँ पे कितने की ज़रूरत है, यहाँ पे साठ लीटर भरने के लिए यदि इसको भरने के लिए साठ लीटर और पानी की आवश्यकता है तो इसकी ड्रम की धारिता क्या है, इसमें कितना पानी समा सकता है, मतलब दो बट्टे तीन पार्ट साठ लीटर की ज़रूरत है, तो दो बट्टे तीन पार्ट इसका दिया हुआ है। तो वही सेम करना है आपको, सिक्सटी लिखना है और इस नंबर को पलटना है, three by two cancel out कर दीजिए, कितना आ गया थर्टी, तो कितना आ गया यहाँ पे नाइन्टी लीटर, थर्टी लीटर पानी इसमें समा सकता है इस पूरे ड्रम में, थर्टी नाइन्टी सॉरी नाइन्टी लीटर पानी आ सकता है, तो नाइन्टी लीटर इसका आंसर हुआ सेकंड, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। ऐसे क्वेश्चन काफ़ी आ रहे हैं तो आपको गौर करने की ज़रूरत है ऐसे क्वेश्चन को, ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number seventh, question number seventh बोला है किसी संख्या के पाँच बट्टे सातवें भाग, पाँच बट्टे सातवें भाग, पाँच बट्टे सातवें भाग और सात बट्टे ग्यारहवें भाग का जो अंतर है, मतलब अंतर का मतलब सब्ट्रैक्शन है, वो दिया हुआ है आपको कितना, सिक्स। अब ऐसा कोई क्वेश्चन आपके पास आ जाए, ये हमें पार्ट दिया हुआ उस नंबर का। अब नंबर ये इसमें से fifty six, fifty five, sixty six, seven से सेवेंटी सेवन, एट्टी एट हो सकता है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई में वो नंबर लिखना है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ताकि हमारे पास यहाँ पे वो नंबर फाइंड आउट हो सके। अब आपको पता है यहाँ पे, यहाँ पे सेवन से कैंसिल आउट होगा, मतलब डिवीजन होगा, और यहाँ पे इलेवन से। तो ऐसा कौन सा नंबर है जो सेवन से और इलेवन से डिवाइड हो जाए, ऐसा नंबर है यहाँ पे लिख देते हैं। अब सेवन से ये डिवीजन नहीं होगा, इलेवन से हो जाएगा, तो हम इसे नहीं लेते। ये यहाँ पे सिक्सटी सिक्स है, इलेवन से हो जाएगा, सेवन से नहीं होगा। यहाँ पे सेवेंटी सेवन एक ऐसा नंबर है जो दोनों से डिवीजन हो रहा है, तो यहाँ पे मैंने सेवेंटी सेवन लिख दिया। हम चेक करने के लिए हम देख लेते हैं क्या ये राइट है यहाँ पे, तो इलेवन वन जा इलेवन सेवन जा, तो सेवन वन जा सेवन वन जा वन वन जा, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं। इलेवन फाइव से कितना होता है, फिफ्टी फाइव होता है, माइनस में सेवन सेवन से फोर्टी नाइन होता है। क्या हमारे पास इसका सिक्स ही आता है, तो सिक्स ही आ गया, तो इसका आंसर ये हो गया। ठीक है, इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Question number eight, question number eight में eighty one two by seven multiply seven five by nine आपको बताना है कि इसको सॉल्व करके कौन सा नंबर आ सकता है वन टू थ्री फोर ऑप्शन में से। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे वाले नंबर की टेबल मतलब मल्टीप्लाई आप बीच वाले नंबर तक करोगे, मतलब बीच वाले नंबर की मल्टीप्लाई नीचे वाले नंबर से होती है, जो आता ऊपर वाले नंबर में ऐड हो जाती है। तो इसकी मल्टीप्लाई इससे करोगे तो कितना आ जाएगा, इसका आ जाएगा सेवन वन जा सेवन से एट, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो फाइव सिक्स सेवन में टू ऐड कर दो तो बन जाता है फाइव सिक्स नाइन, अपॉन में कितना आ जाएगा सेवन, नीचे वाला नंबर नीचे आ जाएगा मल्टीप्लाई। इसी तरीके से इसको कर दीजिए नाइन सेवन से सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में फाइव ऐड कर दो तो सिक्सटी एट आ जाएगा, सिक्सटी एट अपॉन में आ गया नाइन। अब यहाँ पे कुछ नंबर कैंसिल आउट नहीं होते ऊपर नीचे, तो आपको क्या करना है, ऊपर वाला नंबर ऊपर मल्टीप्लाई करके लिखना है और नीचे वाला नंबर नीचे मल्टीप्लाई करके लिखना है। इन दोनों के आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, इन दोनों के आपस में मल्टीप्लाई आप करोगे तो आपका आता है three eight six nine two, ये आपका मल्टीप्लाई करके आएगा और नीचे वाले नंबर की मल्टीप्लाई करके आएगा सिक्सटी थ्री। ठीक है, इनको डिवीज़न आप करोगे तो इनको डिवीज़न करने के बाद आएगा six one four ten upon में सिक्सटी थ्री, तो जो कि आपका आंसर हो गया टू। ठीक है, इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number nine, question number nine में भी आपको मिक्स fraction में दिया हुआ है, सिंपल नंबर दिया हुआ है, fraction में दिया हुआ है, तो आपको वो कैलकुलेशन करना है, सॉल्व करना है। तो आप कैसे सॉल्व करोगे, तो सबसे पहले इसको हम सिंपल में चेंज कर लेते हैं। ट्वेंटी फोर वन से ट्वेंटी फोर और वन कितना हो जाएगा, twenty five, twenty five upon हो जाएगा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे माइनस वन आ गया, यहाँ पे प्लस में आ गया और यहाँ पे सेवन बाई थर्टी सिक्स आ गया। कभी भी कोई नंबर आपका एक भी fraction में होता है तो एक नंबर सिंपल दिया जाता है, तो उसको fraction में चेंज करने के लिए हम नीचे लिख देते हैं वन। अब ये तीनों नंबर यहाँ पे fraction में हो गए, तो इनका ले लेते हैं हम एलसीएम। एलसीएम कितना आएगा, इन सभी का एलसीएम आएगा यहाँ पे सेवेंटी टू। एलसीएम वो नंबर होता है जो सभी नंबर से डिवाइड हो जाता है, तो यहाँ पे सेवेंटी टू ऐसा नंबर है यहाँ पे। तो सेवेंटी टू को आप थ्री से ट्वेंटी फोर से आप डिवाइड करोगे तो आएगा थ्री, थ्री के मल्टीप्लाई कर दो ऊपर तो ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव। यहाँ पे माइनस में सेवेंटी टू की वन से डिवीजन करोगे तो सेवेंटी टू आएगा, सेवेंटी टू की वन से मल्टीप्लाई कर दो तो सेवेंटी टू आ गया, ठीक है, प्लस में साइन आ गया यहाँ पे। अब इसके बाद सेवेंटी टू की थर्टी सिक्स से डिवीजन करोगे तो आएगा टू, टू की मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ गया फोर्टीन, ये आ गया। अब आपको क्या करना है, सेम साइन वाले नंबर को क्या करना है, प्लस करना है। तो सेम साइन यहाँ पे इसके आगे साइन प्लस का है, इसके आगे साइन माइनस का, इसके आगे साइन प्लस का है, तो यहाँ पे प्लस का और यहाँ पे प्लस का, तो इन दोनों को हम क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं। तो आप इन दोनों को प्लस करोगे तो फाइव और फोर कितना होता है, नाइन होता है, सेवन और वन कितना होता है, एट होता है। बड़ी संख्या प्लस की तो प्लस का ही रहेगा। यहाँ पे क्या बचा, माइनस सेवेंटी टू और नीचे है सेवेंटी टू। अब इसको हम माइनस कर देते हैं, नाइन में से टू जाएगा कितना आएगा आपके पास यहाँ पे सेवन, और एट में से सेवन जाएगा कितना आएगा यहाँ पे वन, और सेवेंटी टू आ गया। अब देख लेते हैं इसमें आंसर है seventy two by seventy two, seventeen by seventy two. तो इसका फर्स्ट ही आंसर है। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, question number ten को भी हम सॉल्व करते हैं बड़े ही आसान तरीके से, देखते रहिए। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, सबसे पहले डिवाइड वाला नंबर सॉल्व करना है। डिवाइड वाला नंबर ये है, तो इनको आप सॉल्व कैसे करोगे इन दोनों नंबर को, पहला number same as it is आ जाएगा और यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन आ जाएगा, डिवाइड के स्थान पर मल्टीप्लाई का साइन, और इन नंबर को पलट देते हैं हम, तो टेन ऊपर आ जाएगा, थ्री नीचे आ जाएगा, और इनको सेम यहाँ पे एज इट इज आप उतार सकते हो। उतार दिया यहाँ पे, ठीक है, मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, क्या ऊपर नीचे नंबर कैंसिल आउट हो सकता है, जितना हो सके उतना सिंपल बनाओ सवाल को। क्या ये कैंसिल आउट हो सकते हैं? हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे थ्री से कैंसिल आउट कर देते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब हो सकता है थ्री से हो सकता है, थ्री फोर ज़ा थ्री फाइव ज़ा, अब नहीं हो सकता, तो यहाँ पे रह गया फोर ऊपर रह गया, नीचे फाइव रह गया, प्लस में सिक्सटीन अपॉन में फाइव आ गया।
ये आ गया। अब यहाँ पे कुछ नंबर कैंसिल आउट हो सकता है, इसमें देखो बस खाली मल्टीप्लाई वाले में, तो फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा पे आ गया, तो यहाँ पे क्या रह गया, यहाँ पे रह गया टू अपॉन थ्री और प्लस में यहाँ पे रह गया थ्री अपॉन फाइव। ये कैंसिल आउट नहीं हो सकते क्योंकि बीच में प्लस का साइन है, ठीक है। इसी तरीके से आप यहाँ पे इनका एलसीएम लोगे, एलसीएम कितना आ गया यहाँ पे फाइव। अब देखो आसान हो गया ना, फाइव एलसीएम आ गया इसका, तो यहाँ पे के ऊपर कितना आ जाएगा, यहाँ पे फाइव की फाइव से डिवीजन करोगे वन, वन के ऊपर मल्टीप्लाई करोगे तो फोर आ गया, प्लस में फाइव की फाइव से डिवीजन करोगे तो वन, वन की मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्सटीन आ गया, ये आ गया। ऐसे ही यहाँ पे आप क्या करोगे, एलसीएम लोगे, तो यहाँ पे फाइव थ्री ज़ा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, एलसीएम ले लिया, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस में फाइव टू ज़ा टेन आ गया, ठीक है। मल्टीप्लाई में सिक्सटीन और फोर कितना होता है, होता है आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी अपॉन में फाइव, ये आ गया आपके पास, ठीक है। अब इनको प्लस कर दीजिए तो कितना आ गया यहाँ पे नाइनटीन अपॉन में फिफ्टीन, मल्टीप्लाई में कैंसिल आउट कर दीजिए, फाइव वन जा पे फाइव फोर जा पे, तो यहाँ पे रह गया फोर। अब ये कैंसिल आउट तो नहीं हो सकता ऊपर नीचे, तो ऊपर ऊपर नंबर ऊपर वाले नंबर की ऊपर, ऊपर कर दीजिए, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स और फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। आंसर कौन सा है इसका, सेकंड, ठीक है। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, question number eleven में आपको fraction में नंबर दिया हुआ है, सिंपल दिया हुआ है, तो आपको आंसर निकालना, कैलकुलेशन कर। तो आप कैसे कैलकुलेशन करो, सबसे पहला काम आपका इसको सिंपल बनाना। तो इसको सिंपल कैसे बनाओगे, टू टू ज़ा फोर वन फाइव, तो फाइव अपॉन में टू आ गया माइनस में, ये पहले से ही सिंपल है, ये लिख दिया ब्रैकेट में बंद, यहाँ पे माइनस में फाइव सेम आ जाएगा, यहाँ पे प्लस में इसको टू थ्री ज़ा six one seven, seven by two, ठीक है, माइनस में फोर वन ज़ा फोर, फोर वन फाइव, फाइव बाई फोर, ये ले लिया। अब ब्रैकेट वाले नंबर को हम सॉल्व करते हैं। ब्रैकेट के नंबर को आप सॉल्व करोगे तो इसका एलसीएम कितना आएगा, इसका एलसीएम आएगा फोर, फोर की टू से डिवीजन करोगे टू, टू की मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ गया टेन, माइनस में फोर के फोर से डिवीजन करोगे वन, वन की मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया थ्री, ठीक है, ब्रैकेट बंद माइनस में पाँच प्लस में इसको भी सेम ऐसे ही आप एलसीएम लो, एलसीएम कितना आ गया फोर, तो यहाँ पे फोर की टू से डिवीजन करोगे टू, टू की मल्टीप्लाई करो सेवन से तो फोर्टीन आ गया, माइनस में ऐसे ही फोर की फोर से करोगे वन, वन फाइव आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब इसे सॉल्व कर देते, टेन में से थ्री जाएगा सेवन, सेवन बाई फोर, ठीक है, माइनस में फाइव आ गया यहाँ पे, ऐसे प्लस में फोर्टीन में से फाइव जाएगा तो नाइन, नाइन बाई फोर आ गया, ठीक है। अब इसको क्या करना है आपको, इसके नीचे वन लिख देना है। अब तीनों नंबर क्या हो गए, fraction में हो गए, तो आपके एलसीएम लेना है आपको, एलसीएम कितना आ गया इसका फोर आ गया, ठीक है। अब फोर की वन से डिवीजन करोगे फोर आएगा, फोर की मल्टीप्लाई करो तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी आ गया, माइनस में फोर के फोर से डिवीजन करोगे वन, वन तो सेवन आ जाएगा, फोर के फोर से करोगे तो वन, तो वन के मल्टीप्लाई नाइन से करोगे तो ये आ गया, ठीक है। तो आपका काम है सबसे पहले एडिशन करना। एडिशन कौन से नंबर होते हैं, जो जिसका आगे का साइन सेम होता है, इसके आगे साइन प्लस का, इसका आगे साइन माइनस का, इसका आगे साइन प्लस का है, तो इन दोनों का प्लस का है, तो इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं। ट्वेंटी और नाइन कितना होता है, ट्वेंटी नाइन होता है। ट्वेंटी नाइन में से कितना माइनस करना, सेवन माइनस करना, अपॉन में फोर, तो कितना आ गया आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी टू अपॉन में फोर। अब इसको क्या करना है, मिक्स fraction में दिया हुआ है, हमें डिवीज़न करना है। डिवीज़न करना है तो ट्वेंटी टू यहाँ पे आ गया, फोर यहाँ पे आएगा, फोर फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो कितना आ गया यहाँ पे टू आ गया, टू आ गया ना। तो हम कैसे लिख सकते हैं इसे, हम लिख सकते हैं इसे फाइव टू अपॉन में फोर, कैंसिल आउट कर सकते हैं, टू वन ज़ा टू, टू ज़ा, तो आपका आंसर आ गया five one by two. Five one by two कहाँ पे, यहाँ पे, तो इसका सेकंड आंसर हुआ। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twelve, question number twelve में ये बताना है कि कौन से ऑप्शन में बढ़ते हुए क्रम में लिखा हुआ है। बढ़ते हुए क्रम का मतलब ये है आपका असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर। तो यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में मतलब बढ़ते हुए क्रम में, तो पहले छोटा नंबर आएगा, फिर उससे बड़ा नंबर, फिर उससे बड़ा नंबर, ऐसा कौन सी कंडीशन इसमें दी हुई है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो one by three, one by two, zero point twenty five, यही सभी में यूज़ है। यदि मैं यहाँ पे इनका फाइंड आउट कर देता हूँ तो आप मुझे फाइंड आउट हो सकता है कि कौन सा इसका ऑप्शन है। तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, डिवीजन कर लेता हूँ भाई। मैं इसको डिवीजन करूँगा तो कितना आ जाएगा, zero point zero point three three ज़ा नाइन, ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ये चलते रहेगा। ऐसे ही मैं इसको डिवीजन करूँगा तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा यहाँ पे, और ये आ गया यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव। अब मैं यहाँ से अनुमान लगा सकता हूँ पहले कौन सा नंबर आएगा, उसके बाद कौन सा, मुझे बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। सबसे छोटा कौन सा है, सबसे छोटा ये है जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है। उसके बाद कौन सा आएगा, उसके बाद आएगा जीरो पॉइंट थ्री थ्री, उसके बाद आएगा जीरो पॉइंट फाइव। इसका मतलब यहाँ पे वन बाई टू आएगा और यहाँ पे आएगा वन बाई थ्री और यहाँ पे आएगा जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। जिसमें ये कंडीशन है वो कौन सी कंडीशन है यहाँ पे zero point two five, one by two, one by three, तो ये सेकंड आंसर हुआ गया इसका। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Number thirteen, question number thirteen में बोला गया है one point two five, one point two five को हम इस फॉर्म में हमें कैसे लिख सकते हैं, हमें इनमें से कौन सा नंबर है जो हम वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं। तो आपको क्या करना है यहाँ पे, आपको करना है डेसिमल से पहले जो डिजिट है ना उसको सेम यहाँ पे ऐसे उतार दो, उतार दिया। अब जो ये नंबर लिखा हुआ है उसको ऊपर लिख दीजिए और यहाँ पे नीचे क्या आ जाएगा, यहाँ पे नीचे क्या आ जाएगा, कितने डिजिट पहले डेसिमल है, दो डिजिट, तो एक के साथ दो जीरो आ जाएगी।
जितने डिजिट पहले डेसिमल होता है उतनी जीरो आ जाती है वन के साथ। ये आ गया। अब one twenty five upon hundred क्या आंसर है, इसमें नहीं है, तो आपको क्या करना, कैंसिल आउट करना, बस खाली ये दो नंबर कैंसिल आउट करने हैं। तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन सेम आ जाएगा ये वन, और ऊपर आ जाएगा वन और नीचे आ जाएगा फोर। क्या ये इसका आंसर है, ये इसका आंसर आ गया। ठीक है, इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बोला गया है four by three, five by nine, six by eighteen को योगफल क्या होगा। हमें योगफल निकालना है और ऑप्शन में से देखना है, तो हम देख लेते हैं ऑप्शन, योगफल निकाल लेते हैं। अब योगफल निकालने के लिए सबसे पहला काम आपके जितना हो सके उतना ईजी बनाओ, सिंपल मतलब इक्वेशन को। तो यहाँ पे क्या कैंसिल आउट हो सकते हैं, कैंसिल आउट हो सकते हैं, नहीं हो सकते, ये कैंसिल आउट हो सकते हैं, तो कर दीजिए सिक्स वन ज़ा सिक्स थ्री ज़ा, तो कितना सिंपल हो गया, वन बाई थ्री आ गया। तो इनको अब क्या करना है, यहाँ पे प्लस करना, आपको क्या करना है, प्लस करना है। इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से, ये हट गया यहाँ से, तो यहाँ पे इसके स्थान पर आ गया वन बाई थ्री आ गया। ठीक है, अब इनका एलसीएम ले लो, नीचे वाले नंबर का, नीचे वाले नंबर का एलसीएम आप लोगे तो ऐसा नंबर लेना है, इनमें से आपको ऐसा नंबर लेना है। यहाँ इसको मैं आगे लिख देता हूँ वन बाई थ्री आ गया। अब मैं इसको ऐसा लिख देता हूँ, ऐसा नंबर हमें लेना जो सभी से डिवाइड हो जाए, तो थ्री नाइन थ्री, तो मैं इसमें से नाइन से लूँगा क्योंकि नाइन से ये सभी नंबर डिवाइड हो जाते हैं। तो नाइन थ्री से डिवीजन करोगे तो थ्री आएगा, थ्री का मल्टीप्लाई कर दो ऊपर तो कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। प्लस में नाइन की नाइन से डिवीजन करोगे वन, वन के मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव से फाइव आ गया। नाइन की थ्री से करोगे तो कितना आ गया, थ्री, थ्री के मल्टीप्लाई वन से कर दो थ्री आ गया। अब आपको क्या करना है, नाइन नीचे लिखना और इनको प्लस कर देना क्योंकि सेम साइन है। तो ट्वेल्व और फाइव कितना हो, सेवनटीन, सेवनटीन और थ्री कितना होता है, ट्वेंटी होता है। तो ट्वेंटी बाई नाइन क्या ऑप्शन में है, तो है फोर्थ आंसर आ गया। इस तरीके से आपको फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number fifteen, question number fifteen very interesting question है। इसमें से आपको बताना है कि इसमें से बड़ी fraction कौन सी है। बहुत से बच्चे क्या काम करते हैं, बड़ा नंबर देखते हैं, इसमें बड़ा नंबर कौन सा है उस पर ही टिक कर देते हैं, तो जो कि गलत होता है। ऐसा नहीं करना, जो मैं तरीका आपको बताऊं उस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। बड़ा ही ईजी तरीका है। आपको क्या करना है, यहाँ पे ये दो fraction सबसे पहले लेनी है, दो fraction सबसे पहले लेनी है। तो यहाँ पे मैंने वन बाई फोर लिख दिया, वन बाई टू लिख दिया। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, इसके मल्टीप्लाई इससे करोगे तो टू वन ज़ा टू आ गया, फोर वन ज़ा फोर आ गया। बड़ा नंबर कौन सा हो गया, ये बड़ा नंबर हो गया। तो यहाँ से बड़ा जो नंबर होगा उसको आपको लेना है, तो ये बड़ा नंबर हो गया। अब इसको लीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे इसको लीजिए, वन बाई टू को लीजिए। अब जो तीसरा नंबर उसके साथ कंपेयर कीजिए इसको टू बाई थ्री। अब वही सेम मल्टीप्लाई करो, क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री आ गया, टू वन टू टू ज़ा फोर आ गया। बड़ा नंबर कौन सा है, ये बड़ा नंबर है। तो अब इसको लीजिए, किसके साथ लेना आप टू बाई थ्री को, यहाँ पे लास्ट में जो नंबर बचा हुआ थ्री बाई फोर। अब देखते फोर टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, एट आ गया और थ्री थ्री ज़ा नाइन आ गया। बड़ा नंबर कौन सा है, three by four, three by four इसमें बड़ा नंबर है, तो इसका आंसर हो गया सेकंड। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नंबर सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में बोला गया है कि दो संख्याओं का गुणनफल है। कोई दो संख्या है, एक संख्या यहाँ पे है, दूसरी संख्या यहाँ पे है, उनका जो गुणनफल आपको दिया हुआ है तो वो दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री अपॉन फिफ्टी। उनमें से एक संख्या आपको दी गई है, सपोज करो एक संख्या मैंने मान ली फिफ्टी, फोर्टी सिक्स अपॉन में फिफ्टी, फोर्टी सिक्स अपॉन में फिफ्टी मान ली, आपको ये नंबर फाइंड आउट करना है। तो ये नंबर फाइंड आउट करने के लिए क्या करना होगा, आपको इस नंबर को उठा के यहाँ पे ले जाना होगा। जब ये नंबर उठ के यहाँ पे जाएगा तो ये इसके साथ किस में चला जाएगा, ये चला जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये नंबर रेसिप्रोकल हो जाएगा, बदल जाएगा। तो फिफ्टी आ जाएगा ऊपर और नीचे आ जाएगा फोर्टी सिक्स। फिफ्टी से फिफ्टी कैंसिल आउट हो गया, ट्वेंटी थ्री वन ज़ा टू ज़ा, तो ऊपर वो नंबर क्या बच गया यहाँ पे वन आ गया और नीचे आ गया टू, वन बाई टू इसका आंसर हो गया। क्या वन बाई टू इसका थर्ड आंसर हो गया। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seventeen, question number seventeen बोला गया थ्री बाई फाइव के जी सोने का जो मूल्य है वो दो सौ चालीस रुपये है। तो आपको एक बट्टे दो के जी का मूल्य फाइंड आउट करना है। तो ऐसी कोई भी चीज़ आपके पास आ जाए तो सबसे पहले एक, एक चीज़ का मूल्य आप निकाल सकते हो। तो मैं एक किलोग्राम का जो मूल्य निकालने वाला हूँ वो किस तरीके से निकालोगे, यहाँ पे दो सौ चालीस का आता है और ये जो तीन बट्टे पाँच के जी दो सौ चालीस का आता है, तो एक का कैसे निकालोगे, इस डिजिट को इस नंबर से डिवाइड कर दीजिए। डिवीज़न करोगे तो ये नंबर रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो रेसिप्रोकल होने के बाद फाइव बाई थ्री बन जाएगा। कैंसिल आउट करिए, थ्री वन ज़ा थ्री एट ज़ा जीरो आ गया। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर तो एट फाइव ज़ा कितना होता है, फोर हंड्रेड बन गया ये, ठीक है, फोर हंड्रेड आ गया। फोर हंड्रेड आपके पास आ गया तो वन बाई टू के जी कितने का आएगा, तो फोर हंड्रेड से क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है क्योंकि क्वांटिटी हो गई ज़्यादा। कैंसिल आउट करोगे तो कितना आ गया यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा टू हंड्रेड। तो ये दो सौ रुपये का आएगा, दो सौ रुपये इसका फर्स्ट आंसर हो गया। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन। अब क्वेश्चन नंबर एटीन, इससे पहले जो क्वेश्चन हमने किया था फिफ्टीन, उसमें सबसे बड़ी भिन्न आपको बतानी थी, इसमें सबसे छोटी भिन्न आपको बतानी है। सबसे बड़ी भिन्न हमने सॉल्व की थी तो उसमें सबसे बड़ा नंबर हमने लिया था, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे छोटी आपको सॉल्व करनी, सबसे छोटा नंबर लेके हमें चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखिए, पहले सबसे पहले इन दोनों को हम ले, ले लेते हैं, इसकी मल्टीप्लाई यहाँ पे करते हैं, फोर वन ज़ा फोर आ गया, टू थ्री ज़ा सिक्स आ गया। अब छोटा नंबर कौन सा है, ये नंबर, तो मतलब इसके नीचे आ रहा है तो ये छोटा हो गया। अब इसको ले लेते हैं वन बाई टू। अब इसके साथ एक डिजिट और ले लेते हैं, एक fraction और ले लेते हैं, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई सिक्स वन ज़ा सिक्स आ गया, टू फाइव ज़ा टेन आ गया। अब छोटा नंबर कौन सा है ये, तो इसका मतलब है इसको हम ले लेते हैं। अब इसके साथ कौन सा नंबर ले लेते हैं, जो लास्ट वाले fraction जो बची हुई है टेन बाई इलेवन हमने ले लिया यहाँ पे। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई इलेवन वन ज़ा इलेवन आ गया और टू टेन ज़ा ट्वेंटी आ गया, तो सबसे छोटा नंबर ये हो गया। तो सबसे छोटा नंबर आपके पास आ गया ये वन बाई टू, तो वन बाई टू इसका आंसर हो गया। ये इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nineteen, question number nineteen में आपको आरोही क्रम में लिखना है, बढ़ते हुए क्रम। आरोही का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम, इंक्रीज ऑर्डर, ठीक है, इंक्रीज ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं जिसे, ठीक है। तो असेंडिंग ऑर्डर में या बढ़ते हुए क्रम में क्या लेना होता है, सबसे छोटा नंबर हमें लेना होता है। आप देख रहे हो यहाँ पे ऊपर डिजिट सभी, ऊपर नंबर सभी सेम दिए हुए, नीचे अलग अलग है। यहाँ पे कभी भी ऊपर नंबर सेम दिए जाए ना और नीचे अलग अलग दिए जाए तो हमेशा ध्यान रखना जो नीचे वाला नंबर सबसे बड़ा आपको दिखाई देता है वो सबसे छोटा होता है, वो सबसे छोटा होता है। तो हमें सबसे छोटा नंबर लेना है, तो सबसे बड़ा नंबर हमें देखना होगा नीचे, सबसे बड़ा नंबर ये है, तो ये सबसे छोटा नंबर माना जाएगा। तो इसको मैं सबसे पहले लिख देता हूँ सेवनटीन बाई ट्वेंटी नाइन। अब उससे बड़ा कौन सा होता है, ये ट्वेंटी सेवन, तो सेवनटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव ले लिया। उसके बाद कौन सा है यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे सेवनटीन अपॉन में ट्वेंटी थ्री है। उसके बाद कौन सा है, सेवनटीन अपॉन में ट्वेंटी वन है। तो ये आपका आंसर आ गया। ये कौन सा है आंसर, ये ऑप्शन में आपको दिया हुआ है सेकंड, सेकंड इसका आंसर हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Number twenty, question number twenty में भी आरोही क्रम आपको निकालना है। नाइनटीन में आरोही क्रम निकालना था, लेकिन वहां पे ऊपर नंबर क्या दिए हुए थे, सेम दिए हुए थे। यहाँ पे नंबर नीचे सेम दिए हुए हैं। अब इसमें कंडीशन क्या होगी, जो नॉर्मली बड़ा होता है वो बड़ा ही होगा इसमें भी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या देखना है, यहाँ पे नीचे नंबर सेम दिए हुए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर वाला नंबर बड़ा है तो बड़ा ही माना जाएगा, नीचे वाला नंबर और छोटा है तो छोटा ही माना जाएगा। तो आप हमें क्या देखना है, हमें आरोही क्रम में लिखना, बढ़ते हुए क्रम में। तो सबसे छोटा नंबर आपको देखना होगा, सबसे छोटा नंबर क्या है यहाँ पे, फाइव अपॉन थर्टीन, उसके बाद एट बाई थर्टीन, उसके बाद इलेवन बाई थर्टीन, उसके बाद सॉरी यहाँ पे फाइव बाई थर्टीन के बाद क्या आएगा, सेवन बाई थर्टीन, उसके बाद आएगा एट बाई थर्टीन, उसके बाद इलेवन बाई थर्टीन। ये हो गया। और ये ऑप्शन दिया हुआ है आपका फर्स्ट, ये फर्स्ट ऑप्शन आपको दिया हुआ है, ये इसका आंसर है। इस तरीके से करते हुए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Twenty one, number twenty one, question number twenty one में आपको अवरोही क्रम में लिखना है, मतलब घटते हुए क्रम में, ठीक है। मतलब पहले बड़ा नंबर आएगा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस तरीके से आपको देखना है यहाँ पे। अब क्वेश्चन ये आता है यहाँ पे तो डिजिट अलग अलग दी गई है, डोंट वरी, इसको इस ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तो ही ये आप के लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, टू बाई थ्री का हो, three by seven, five by eight, four by five, हमें कंफर्म नहीं हो कौन सा छोटा कौन सा बड़ा है। तो आपको क्या करना है, इन दोनों को आपस में डिवाइड कर दो। आप आपस में डिवीजन करोगे तो मैं पहले नंबर को डिवीजन करके दिखा रहा हूँ आपको। टू ऊपर वाला नंबर अंदर लो, नीचे वाला नंबर बाहर लो, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट लग जाएगा, यहाँ पे जीरो आ जाएगा, थ्री सिक्स या एट्टीन, ठीक है। इस तरीके से चलता है, थ्री ज़ीरो, दो, दो डिजिट बहुत है इसमें, तो यहाँ पे इसका आ गया जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स आ गया, ठीक है। अब इन दोनों को डिवीजन करो, मुँह जबानी आप कर सकते हो, इस तरीके से भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे मुँह जबानी करता हूँ तो ये थ्री छोटा नंबर रह गया तो जीरो पॉइंट लग गया, और यहाँ पे जीरो आ गया, सेवन फोर ज़ा थ्री ट्वेंटी एट, ठीक है, और ट्वेंटी एट आ गया, फिर टू बचेगा तो सेवन टू ज़ा, तो ये आ गया। ऐसे इन दोनों को डिवीज़न करते हैं हम, इन दोनों को डिवीज़न करोगे तो ये भी छोटा ऊपर वाला नंबर, तो जीरो पॉइंट लग गया, जीरो यहाँ पे लग गया, तो एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट फाइव ज़ा एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, तो सिक्स आ गया यहाँ पे, ठीक है। एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट हो गया, टू बचेगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन हो गया, ठीक है, सिक्सटी टू। अब ऐसे इन दोनों को डिवीज़न करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट आ जाएगा, ठीक है। ये आप डिजिट से आप फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि यदि ये लिखा है तो ये इसके स्थान पे इसको लिखोगे, इसके स्थान पे इसको लिखोगे, इसके स्थान पे इसको, इसके स्थान पे इसको, ठीक है। अब हमें बिग नंबर देखना है, इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, आप देख रहे हो जीरो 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 सब में सेम है, पॉइंट के बाद सिक्स है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे एट है, तो बड़ा नंबर तो ये हुआ, तो जीरो पॉइंट एट आ गया सबसे पहले, ठीक है। अब इसके बाद क्या देखना है आपको, जीरो पॉइंट एट के से पहले कौन सा है, सिक्स है भाई, इस सिक्स बड़ा होता है, यहाँ पे भी सिक्स हो गया, तो इनमें से कंफर्म नहीं, यहाँ पे सिक्स आ रहा है, यहाँ पे टू आ रहा है, तो बड़ा नंबर ये हो गया, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स हो गया, ठीक है। उसके बाद ये आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स टू आ जाएगा, उसके बाद ये आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर टू। अब यहाँ पे जीरो पॉइंट एट को क्या बोला गया है, फोर बाई फाइव, तो फोर बाई फाइव आ गया। जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स को टू बाई थ्री आ गया, जीरो पॉइंट सिक्स टू को जीरो पॉइंट सिक्स टू को फाइव बाई एट आ गया, ठीक है, और जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स और फोर टू को थ्री बाई सेवन आ गया। ये सीरीज आ गई यहाँ पे इसकी अवरोही क्रम की। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन है, ऑप्शन है four by four by five, two by three, five by eight, three by seven, तो ऑप्शन है थर्ड, तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, ट्वेंटी टू क्वेश्चन में आपको अवरोही क्रम में लिखना है। अवरोही क्रम में वैसा ही करना है जैसे आपने पिछला क्वेश्चन किया था। सबसे पहले मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे आपको डेसिमल में चेंज करवा दूंगा, आप आपको सॉल्व करना है ये क्वेश्चन। तो कैसे करोगे आप, यहाँ पे आपको यहाँ पे इसके इससे डिवीज़न करोगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू फोर सेवन ज़ा फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी आ गया। ऐसे ही इसको डिवीज़न करोगे आप जीरो पॉइंट सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटीन थ्री ज़ा थ्री सिक्सटीन थ्री ज़ा सिक्सटीन वन ज़ा, ठीक है। ऐसे ही इसको आप डिवीज़न करोगे आपस में तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट एट सेवन और इसको डिवीज़न करोगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। अब आपको ये अवरोही क्रम में आपको करना है, सॉल्व आपको करना है, ठीक है, और कमेंट में बताना है क्या इसका आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty three, question number twenty three में बोला गया है एक छड़ी का दो बट्टे पंद्रह भाग कीचड़ के फोर कीचड़ दो बट्टे पंद्रह भाग और पानी में है एक बट्टे पाँच भाग और पानी से ऊपर जो है वो है दो मीटर। अब आपको पता है ये तो पार्ट में दिया हुआ है और ये मीटर में दिया हुआ है, तालमेल कुछ नहीं है इसका। तो यहाँ पे देखो हमारे पास पूरा कंप्लीट एक पार्ट है। अब यहाँ पे क्या करना है, ये दोनों पार्ट को हम ऐड कर देते हैं। इन दोनों पार्ट को आप ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा। फिफ्टीन की फिफ्टीन से डिवीजन करोगे वन, वन की मल्टीप्लाई करोगे तो टू आ गया, प्लस में फिफ्टीन की फाइव से डिवीजन करोगे थ्री, थ्री की वन से मल्टीप्लाई करोगे थ्री आ गया, तो कितना आ गया ऊपर फाइव अपॉन में फिफ्टीन, कैंसिल आउट कर दो, फाइव वन ज़ा फाइव थ्री ज़ा, तो आपके पास वन बाई थ्री आ गया। वन बाई थ्री जो पार्ट आपके पास आ गया ये टोटल आ गया, कीचड़ और पानी का पार्ट आ गया। अब हमारे पास पूरा कंप्लीट पार्ट है तो हम उसमें से वन में से माइनस कर देते हैं वन बाई थ्री पार्ट को, ठीक है। वन में से माइनस करते हैं तो क्या आता है आपके पास, थ्री वन ज़ा थ्री आ गया एलसीएम, थ्री वन ज़ा थ्री माइनस में वन तो कितना आएगा two by three part. Two by three part किसके बराबर है, टू मीटर के बराबर है, क्योंकि ये जो पार्ट बचा हुआ है ये पानी से ऊपर है, तो ये किसके बराबर हो गया आपके पास टू मीटर के बराबर। तो आपको निकालना है वो लंबाई कितनी थी। आपको यहाँ पे इसका fraction दिया हुआ है और इसका नंबर दिया हुआ है, तो ऐसी कंडीशन कभी भी दी जाए आपको तो नंबर को मल्टीप्लाई में करके fraction जो हो जाएगा रेसिप्रोकल करके लिख देना उसे, तो थ्री बाई टू हो जाएगा, कैंसिल आउट कर दो, कितना आ गया तीन, तो तीन मीटर टोटल लंबाई थी उस छड़ी की, तो तीन मीटर इसका आंसर आ गया। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty four, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में बोला गया है किसी संख्या का एक बट्टे तीन भाग आठ सौ है तो उसका दो बट्टे पाँच भाग क्या होगा, दो बट्टे पाँच भाग क्या होगा। तो आपको क्या करना पड़ा है यहाँ पे एक बट्टे तीन भाग जो है वो कितना है आठ सौ है। अब ऐसे क्वेश्चन बहुत किए गए थे जिसका हमारे पास भिन्न होती है उसका नंबर यदि हमारे पास हो तो हम totalnumber निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं भाई, जो हमारे पास नंबर है उसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, जो इसका fraction होता है उसको पलट देते हैं। तो तीन मैंने पलट दिया तो कितना आ गया हमारे पास, ये आ गया चौबीस सौ आ गया आपके पास यहाँ पे चौबीस सौ आपके पास यहाँ पे ये आ गया। तो आपको दो बट्टे पाँच भाग कितना होगा, तो आपको क्या करना है दो बट्टे पाँच की मल्टीप्लाई कर देना है, पाँच एकम पाँच, पाँच चौक बीस, पाँच अट्ठे चालीस, जीरो। अब दोनों की मल्टीप्लाई आप करोगे तो कितना आ जाएगा, दो नियम अट्ठारह का, दो अट्ठे सोलह छः का हासिल एक, तो यहाँ पे आ जाएगा नौ सौ साठ, दोनों नौ सौ साठ इसका फोर्थ आंसर हुआ, ठीक है। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty five, question number twenty five में ये पूछा गया है कि तीन बट्टे सात एंड पाँच बट्टे नौ का योग है, मतलब ये क्या उसी कंडीशन में लिखा जाएगा, ये जब हम इसे योग करते हैं तो आपको पता है कि नीचे वाले नंबर अलग-अलग होते हैं, तो आपको दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, सेवन नाइन ज़ा कितना होता है सिक्सटी थ्री, तो इसमें लिखा नहीं है, तो यहाँ पे ये बस खाली यहाँ पे शो किया हुआ सेवन के मल्टीप्लाई नाइन से की जा रही है। ऐसी कंडीशन हो तो हमें क्या करना होता है, इसकी डिवीजन इससे करनी होती है, जो नंबर इसके नीचे होता है उसे मत लीजिए और नाइन लीजिए, नाइन को उठा के ऊपर वाले नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री मल्टीप्लाई नाइन आ गया, बीच में आ जाएगा प्लस का साइन, ठीक है। ऐसी यहाँ पे देखो, इन दोनों को देखो, यहाँ पे इनकी इसकी डिवीजन इससे करोगे तो नाइन से नाइन कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे सेवन, सेवन की मल्टीप्लाई किससे होगी, फाइव से होगी, मल्टीप्लाई सेवन। क्या कौन सा ऑप्शन है इसमें, ये ऑप्शन नंबर है थ्री मल्टीप्लाई नाइन प्लस में फाइव प्लस में सेवन अपने ये, तो इसका सेकंड इसका आंसर हो गया, ठीक है। सेकंड ऑप्शन जो है वो इसका आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty six, question number twenty six में ये पूछा गया, ये बोला गया है थर्टीन अपॉन में फिफ्टीन में क्या जोड़े कि हमारे पास वन आ जाए। अब आपको पता है यहाँ पे ऑप्शन भी आपको दिया हुआ है, ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको क्या करना है, जो दोनों को जोड़ के जो नंबर आता है उस नंबर में से एक बची हुई एक नंबर को माइनस कर देना। तो वन माइनस में थर्टीन अपॉन में फिफ्टीन आपने लिखा है यहाँ पे, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन ले लीजिए, तो एलसीएम कितना आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन हो गया यहाँ पे, माइनस में थर्टीन हो गया, दोनों को कर दीजिए माइनस, तो कितना आ गया, फिफ्टीन में से थर्टीन जाएगा टू, टू बाई फिफ्टीन इसका आंसर हो गया, तो थर्ड इसका आंसर है। इस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो। चलते हैं ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty seven, question number twenty seven में आपको ये सॉल्व करके आंसर आपको फाइंड आउट करना है। दोनों नंबर अलग अलग है तो क्या आपको क्या करना है, एलसीएम लेना है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी आ गया यहाँ पे, नीचे मल्टीप्लाई के ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन आ गया, माइनस में फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आ गया। इन दोनों को आप कैलकुलेशन करो तो नीचे वाला नंबर नीचे आ गया, सिक्सटीन में से फिफ्टीन जाएगा वन आ गया, वन बाई ट्वेंटी, तो ये इसका आंसर फर्स्ट हो गया। इस तरीके से आप कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Twenty eight, question number twenty eight में बोला गया है टू बाई थ्री का जो भाग है वो छियासठ है, तो नाइन बाई इलेवन का कितना भाग होगा। तो आपको मैंने ऐसा क्वेश्चन करवाया हुआ है, सेम क्वेश्चन नंबर है आपका, क्वेश्चन नंबर है आपका twenty four, twenty four question number पे सेम ऐसा ही क्वेश्चन है, नंबर चेंज है, ऐसा ही आपको करना है। ये आपके प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको दिया हुआ है और इसका आंसर आपको निकालना है और कमेंट में लिख के भेजना है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty nine, question number twenty nine में बोला गया है फाइव बाई फोर्टीन में से क्या घटाए कि सेवन बाई फोर्टी टू आ जाए। ऐसा कोई क्वेश्चन आपके पास आ जाए, जोड़ने वाला तो आ चुका था, अब ये माइनस वाला है। अब आपको क्या करना है, इस नंबर को उठा के यहाँ पे ले जाना है। तो बड़ा नंबर तो ये हुआ ना, बड़े नंबर में से छोटा नंबर घटेगा तो और भी छोटा नंबर हो जाएगा, तो ये छोटा नंबर आ गया। तो इसको इसमें से माइनस कर दो। तो हम माइनस कर देते हैं फाइव बाई फोर्टीन में से आप क्या माइनस करोगे, seven by forty two minus करोगे तो एलसीएम कितना आ जाएगा, फोर्टी टू आ जाएगा। फोर्टी टू की मल्टी डिवीजन फोर्टीन से होगी तो थ्री आएगा, थ्री के मल्टीप्लाई कर दो ऊपर तो थ्री फाइव से फिफ्टीन आ गया, माइनस में फोर्टी टू की डिवीजन फोर्टी टू से करोगे वन, वन के मल्टीप्लाई सेवन से करोगे सेवन आ गया। अब यहाँ पे फोर्टी टू नीचे आ गया, अब यहाँ पे माइनस कर दो फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो एट आ गया। क्या ये कैंसिल आउट हो सकता है? हो सकता है कैंसिल आउट, तो कर देते हैं फोर से, आ, ये कर देते हैं हम टू से, टू, टू फोर ज़ा टू टू ज़ा टू वन ज़ा, अब तो कैंसिल आउट नहीं होगा, तो फोर बाई ट्वेंटी वन इसका आंसर आ गया। तो इसका ऑप्शन में आंसर है फोर बाई ट्वेंटी वन, यह है थर्ड आंसर, इसका आंसर आ गया थर्ड। ठीक है, थर्ड ऑप्शन पे जो नंबर दिया हुआ है वो इसका आंसर है। चलते हैं लास्ट थर्टी क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी, इसका हमें मान निकालना। ऐसा कोई क्वेश्चन आपके पास आ जाए जिसका ये नंबर सेम हो, इसका नंबर सेम हो, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इन दोनों के आपस में क्या करनी, मल्टीप्लाई करनी है। सिक्सटीन मल्टीप्लाई सिक्सटीन, फिर प्लस करके क्या करना है, इन दोनों की मल्टीप्लाई सिक्सटीन बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पे वन बाई फाइव प्लस में फोर बाई फाइव। ठीक है, अब इन दोनों के आपस में मल्टीप्लाई जो यह fraction वाले नंबर है प्लस में कितना आ जाएगा आपके पास यहाँ पे one by five multiply four by five. बस इतना करना, सॉल्व करना। सिक्सटीन और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई आप करते हो करोगे तो कितना आ जाएगा, टू फाइव सिक्स आ जाएगा प्लस में यहाँ पे इन दोनों का आप एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम आप लोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा एलसीएम। तो यहाँ पे वन प्लस फोर और यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो फोर वन जा फोर फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव आ गया। अब यहाँ पे आप प्लस करोगे तो ये फाइव आ गया, फाइव अपॉन फाइव तो कैंसिल आउट होकर वन आ गया। वन की मल्टीप्लाई जब सिक्सटीन से होगी तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, सिक्सटीन ही आ जाएगा, प्लस में टू फाइव सिक्स आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे प्लस में क्या आ जाएगा आपके पास, ये प्लस का साइन है यहाँ पे फोर ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों को आपस में प्लस कर दीजिए, इन दोनों को आपस में प्लस करोगे सिक्स और सिक्स कितना होगा टू, वन कैरी फाइव और टू सेवन टू आ गया, और यहाँ पे फोर बाई ट्वेंटी फाइव आ गया। इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो इसका ऑप्शन है आपके पास two seven six, two seven two, four by twenty five. तो इसका फोर्थ ऑप्शन इसका राइट है, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट है। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन जो कि यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है। अब इसको आपको कैसे सॉल्व करना है, इसमें क्या करना है, थ्री बाई एट क्वेश्चन है, थ्री थ्री बाई एट लिखा हुआ है। इसमें क्या करना है, इसमें तुल्य भिन्न आपको बतानी। तुल्य भिन्न का मतलब होता है इसके जस्ट बाद जो आने वाली है जो कि इक्विवेलेंट होती है। तो हमें इसके बाद क्या आता है, हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स आ गया, एट टू जा सिक्सटीन आ गया। तो इसका ऑप्शन है थर्ड, इसका ऑप्शन है थर्ड, थर्ड इसका राइट ऑप्शन है आपका।
थर्ड CHAPTER जो है और इससे प्रीवियस सालों में, मतलब पिछले कई सालों से जो क्वेश्चन आ रहे हैं उनको मैंने आपको कंप्लीट बता कर दिया, करवा दिया है बड़ी आसान तरीके से। इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और साइड में बेल आइकन है उसको और दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास आते रहे। तभी हम वीडियो अपलोड करें, नई वीडियो डालें तो वहाँ पे आप सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए ताकि आप उसका फ़ायदा उठा सको। Thank you watching the video.